कर रहा है A straight highway leads to the foot of the tower A man standing at the top of the tower observe the car at an angle of depression 30 degree एक car को देख रहा है उसका angle of depression कितना है 30 degree देख कहां से रहा है टावर से तो ये टावर हो गया ये टावर से इस car को देख रहा है माल लो ठीक है तो ये car है हमारे पास A पर ये angle हमारे डिप्रेशन कितना मिल ला है 30 degree फिर आगे क्या कहा रहा है which is approaching the foot of the tower with uniform speed ये uniform speed से आगे की तरह बढ़ता जा रहा है बढ़ते बढ़ते मालो B पे पहुँचिए है 6 second के बाद तो यहां से यहां तक ये 6 second हुआ तो 6 second ये distance हम 6 V माल लेते हैं क्यों ये speed हो गया V और ये time हो गया speed into time distance मिल गया अब इसका angle आप depression कितना डिग्री हो गया 60 degree हो गया alternate angle से पहले तो ये 60 और ये 30 बना लेते हैं A से B पे पहुँच गया अभी भी वो आगे की तरह बढ़ता जा रहा है पूछ रहा कितने second में वो tower तक पहुच जाएगा तो कितने second में हमें नहीं पता तो हम माल लेते हैं t second में तो time into speed करेंगे तो ये distance मिल जाएगा और ये height हम इसको h माल लेते हैं तो हमसे ये time पूछ रहा कि कितने time में वो पहुच जाएगा let क्या क्या हमें लट करना speed of car speed of car यह हमने माल लिया क्या v meter per second ठीक है और क्या माना it will reach या time taken to reach the foot of the tower ऐसे ले लो क्या time taken time taken to reach the foot of the tower foot of tower तक पहुचने में इसको और कितना समय लग जाएगा t second माल लिया ठीक है therefore a से b तक का जो distance होगा speed into time 6 into v meter यानि 6 v meter आ गया यह हो गया 6 v meter a b आ गया distance और उसके बाद t second और लगेगा तो b से q तक का distance क्या में जाएगा t into v speed into time तो यह मिल गया हमारे पास अब दोनों triangle में एके करके बारी बारी से पहले in triangle p b q में 1060 लगा लेते हैं in triangle p b q in triangle p b q 1060 तो 1060 इक्वाल टू क्या मिलेगा हमें पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर क्या p q base b q तो p q की value जो है h है और b q की value t v है तो h अपान में t v 1060 की value root 3 h इक्वाल टू क्या मिला root 3 t v equation number 1 बना लेना अब क्या करोगे next दूसरा वाला triangle ले लो in triangle a p q 1030 लगा लेते हैं तो 1030 इक्वाल टू पर्पेंडिकुलर क्या p q अपान में base क्या a q तो p q की value तो फिर से h और a q की value 6 v और plus t v और 1030 हो गया 1 by root 3 तो h root 3 cross multiply करके 6 v plus t v equation number 1 से h की value रखो तो ये क्या मिला root 3 t v और into क्या था root 3 equal to 6 v plus t v तो root 3 root 3 3 t v equal to 6 v plus t v तो ये t v इधर ले आओ तो 3 t v में से 1 t v हटा दो तो 3 t v minus t v equal to 6 v तो क्या मिला 2 t v equal to 6 v v से v करो cancel तो जब v से v cancel कर देंगे तो क्या मिला हमें 2 t equal to 6 तो t equal to 3 second तो 3 second तो तीन second उसको और लगेगा जब वो tower के foot तक पहुँच जाएगा ये इसका answer हो गया next question